पोडिया जंगू युवतियों की इजद और जान की सुरक्षा पर सवाल उठ रहे हैं। जब 30-40 वर्ष आयू की महिलाओं के साथ सामुहिक बलतकाज ऐसी घटनाएं हो रही हैं तो बेटियों को अकेले शेरों में छोडने वाले माता-पिता के माथे पर चिंता की लाकीरे और गहरी हो गई हैं कैसे आज की बेटियां अपने माता-पिता को यकीन दिलाएं की बाहर वो सुरक्षित हैं। कैसे उनसे कहें की उन्हें पढ़ने के लिए बाहर जाने दें। क्योंकि सुरक्षा का वादा करने वाली रीवा पुलिस कितनी शक्री है लिहाजा महिलाओं और जनसंगटनों का बुस्सा उबाल पर है। ग्यापंदेते हुए बजरंग दल के संयोजक आदित्य मिश्रा मयंक तिवारी सुरक्षा प्रमुक अमर बंसल दिव्यांसु मनीश अवनीश शाहू सूरज बंसल सचिन करन अंकित आदिकारी करता उपस्थित रहें। प्रयागस्पर न्यूज के ये रीवा से रोहित पादिल की खास रिपोर्ट। गटना से आहत हैं उनको सुरक्षा प्रदान की जाएं। हम आम आदमी के साथ हैं हम फर्यादी के साथ हैं पीडित के साथ हैं हम किसी पार्टी दल्या संग्ठन से हमारा कोई मतलब नहीं है जो भी आएगा वो हमारा विरोधी है जो अपराधियों को संरक्षन देगा वो हमारा विरोधी हैं उसकी खिलाफ हम हैं उसकी खिलाफ हम उतरेंगे। कि यह विश्व परिशाद अंतरक बजरंगल है बजरंगल के हमारे हनुमान प्रक्षंड के लोगों की सोच है हनुमान प्रक्षंड के सारे लोगी कस्टे हैं मानिपुली से दिख्शक महदा को गयापन देंगे। मैं आनंद मूर्ति तिवारी नगर अध्यक्षू बजरंग दलका